हेलो फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं Cumulative sum कैसे करना है। Cumulative sum या आप Running total भी बोल सकते हैं उसे, कैसे करना है। आप जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं डेट कॉलम है, सेल सेल्स है हमारा, या फिर उसे हम एक्सपेंसेस भी कर सकते हैं, आप जो चाहे वो कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे टोटल है, टोटल अभी अभी हमें क्या चाहिए, Running total चाहिए, क्योंकि अगर हम यहाँ पे सम करेंगे, सम और पूरा सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, ये पूरा मंथ वाइज डेटा है हमारा मंथ का, ठीक है, तो वो पूरी सम यहाँ एक ही सेल में दिखे, लेकिन हमें वैसे नहीं चाहिए, ठीक है। जैसे हम अ, अभी यहाँ पे कुछ अमाउंट है और हमने यहाँ पे वो शो किया, जैसे हम ड्रैग करेंगे तो वो अ, ये 565 या और 882 की सम यहाँ पे आनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे यही जो दिखाना चाहिए, जो भी ट्रांजैक्शन है हमारा एक्सपेंसेस है जो भी, तो वो कैसे करना है हम देखते हैं। हम सम फंक्शन ही यूज़ करेंगे, लेकिन उसके अंदर हम क्या करेंगे, मिक्स्ड सेल रेफरेंस यूज़ करने वाले। इक्वल्स सम टैब, ये हमने जो सिलेक्ट किया जिसका हमें सम चाहिए। अभी यहाँ पे क्या करना है, आपको कोलन देना है, कोलन एल के राइट साइड वाला की शिफ्ट प्रेस करके उसे यूज़ करना है। अभी इसे मैं क्लोज कर दूंगा। ये जो आप यहाँ पे बी टू और दो बी टू देख रहे हैं, टू बी टूज, तो उसमें का जो कोलन के पहले वाला बी टू है उसे क्या करना है, आपको ठीक से क्लिक करना है, सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट मतलब आप क्लिक करो वहाँ पे, देखिए ब्लिंक हो रहा है मेरा कर्सर, तो F4 से आप उसे लॉक कर दो, ठीक है। और जैसे आप एंटर करूँगा वहाँ पे वो अमाउंट शो कर रहा है, और जैसे ही मैं ड्रैग करूँगा, ठीक है, वो एक एक सम करते जाएगा। और आप जैसे कि देख रहे हैं कि यहाँ पे वो एक ही सेल रेंज दिखा रहा है, एक ही सेल से रिलेटेड है, लेकिन जैसे हम ड्रैग करते देखिए एक एक सेल से हमारी रेंज एक्सपैंड हो रही है, ठीक है। इसलिए हम ये मिक्स, इसे मिक्स्ड सेल रेफरेंस कहते हैं कि कोलन के पहले वाला लॉक और कोलन के बाद वाला लॉक नहीं करना है, ठीक है। अभी जैसे हम इसे ड्रैग करते हैं नीचे तक, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ तक तो ठीक है, राइट राइट यहाँ पे हमारा ट्रांजैक्शन हुआ है, लेकिन यहाँ पे तो हुआ नहीं है। लेकिन ये देख रहे हैं कि आप एंड तक उसी ने फिर भी वो सेम टोटल उसने शो किया है, ठीक है। तो अभी हमें ऐसा तो नहीं चाहिए, तो हमें इसे हाइड करना होगा। जब यहाँ पे कोई अमाउंट होती है तो ही उसने वहाँ पे उसका ऐड करके उसने यहाँ पे वो अमाउंट शो करना चाहिए, ठीक है। अगर कोई ब्लैंक है तो दिखाने का तो कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि ट्रांजैक्शन तो नहीं हुआ है। तो देखते हैं उसे कैसे करना है। हम उसके लिए हम if function use करने वाले, if function, if tab, तो अभी क्या करना होगा, हमें एक लॉजिकल टेस्ट देना है। यहाँ पे ये सिलेक्ट करना है आपको, ठीक है। Is this not equal to के लिए आपको लेस देन और ग्रेटर देन का साइन एक साथ यूज करना है। Not equal to double quote double quote, ठीक है। उसका मतलब क्या है, ब्लैंक या एम्प्टी। अगर वो एम्प्टी नहीं है तो हमें सम चाहिए, ठीक है, वैल्यू इफ ट्रू में, ठीक है। अगर लॉजिकल टेस्ट ट्रू है मतलब अभी क्या है, वो एम्प्टी नहीं है, मतलब लॉजिकल टेस्ट ट्रू, ट्रू है, तो फिर कॉमा जैसे वो लॉजिकल टेस्ट चेक करेगा वैल्यू इफ ट्रू में जाएगा। वैल्यू इफ ट्रू में हमने क्या दिया है, सम फंक्शन, तो वो सम फंक्शन ये करेगा, रन करेगा। अगर ये मैं इसमें अगर फॉल्स आता है लॉजिकल टेस्ट में तो वो एल्स पार्ट में जाएगा और हमें क्या चाहिए, जो भी चाहिए हम यहाँ पे ब्लैंक या फिर आप डैश रिटर्न देना चाहते हो तो डैश भी रिटर्न उसमें डबल कोट्स के अंदर आप दे सकते हो। अभी हमें इफ क्लोज करना है, ठीक है। देखिए अभी जैसे ही मैं इसे ड्रैग करता हूँ उसने डैश रिटर्न किया है कि यहाँ पे कोई ट्रांजैक्शन नहीं है, इसलिए अभी जैसे ही हम वहाँ पे कोई ट्रांजैक्शन या कुछ अमाउंट डालते हैं तो वो उसका सम करके आपको वो शो करेगा कि, और रेंज भी एक्सपेंड हो रहा है। तो ये था Cumulative sum या Running total जिसे कहते हैं। यहाँ पे मैं वो हेडिंग देता हूँ, ठीक है। तो ये था सम का सम फंक्शन और उसमें मिक्स्ड सेल रेफरेंस का यूज़ करके हम कैसे क्यूमुलेटिव टोटल कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीक के साथ। Bye bye.